एक बार की बात है, बादशा अकबर बिस्तर से ही अपने सेवकों को पानी लाने का आदेश दे रहे थे उसी समय बादशा के कमरे के पास से कूरा साफ करने वाला सेवक गुजर रहा था उसने जब देखा कि अकबर को प्यास लगी है, लेकिन उनके आसपास कोई सेवक नहीं है उस कूरा उठाने वाले सेवक को पानी लिये, अपने कमरे में खड़ा देखकर अकबर चौप गए, लेकिन उन्हें प्यास बहुत लगी थी ऐसे में बिना ज़्यादा सोचे समझे अकबर ने उसका लाया हुआ, गिलास पकड़ा और पानी पी लिया उसी वक्त अकबर के कुछ खास कार्य करता उनके कमरे में पहुँचे, उन्होंने कूरा उठाने वाले सेवक को वहाँ देखते ही उसे कमरे से तुरंत बाहर जाने के लिए कहा फिर उन्होंने कुछ देर बादशा से बात की और वो भी उनके कमरे से चले गए तभी कुछ देर बाद बादशा अकबर का पेट खराब होने लगा बादशा की ऐसी हालत देखकर, बड़े से बड़ा हकीम बुलवाया गया लेकिन दवाई लेने के बाद भी उनकी तबीयक में कोई सुधार नजर नहीं आ रहा था तभी राजवैद्य ने बादशा को जोतिश बुलवाने का सुझाव देते हुए कहा बादशा लगता है आप पर मन्हूस इंसान का साया पर गया है राजवैद्य की बात का मान रखते हुए अकबर ने जोतिश को बुलाने का आदेश दिया तभी अकबर के मन में हुआ किसी मन्हूस की परचाई तो मुझ पर पड़ी नहीं बस कूरा साफ करने वाले का लाया हुआ पानी मैंने पिया था यह सोचते ही उन्होंने उस कचरा साफ करने वाले कर्मचारी को सजाए मौत सुना दी बादशा का आदेश मिलते ही सिपाहियों ने उस नौकर को जेल में डाल दिया कुछ देर बाद बादशा के इस आदेश के बारे में बीरबल को पता चला वो तुरंट उस कर्मचारी के पास पहुँचे और कहा, कि तुम चिंता मत करना, मैं किसी न किसी तरकीद से तुम्हें बचा ही लूँगा। इतना कहकर बीरबल तुरंट बादशा अकबर के पास पहुँच गए। बीरबल ने बादशा से पूछा, आपको क्या हुआ है, कैस इतना बीमार पढ़ गए। जवाब में अकबर बोले, बीरबल एक मनहूस, इंसान की चाया मुझ पर पढ़ गई और मैं बीमार हो गया। बादशा का जवाब सुनते ही बीरबल उन्हीं के सामने हसने लगे। ये देखकर अकबर को बहुत खराब लगा। उन्होंने कहा, बीरबल तुम मेरी बीमारी का मजा कुरा रहा हो। बीरबल ने कहा, नहीं नहीं बादशा, मुझे तो बस इतना कहना है, कि अगर मैं आपके सामने उस कुरा उठाने वाले कर्मचारी से भी बड़ा मनहूस इंसान ले आउन तो, क्या आप नौकर की सजा माफ कर दोगे। आ महाराज, उससे बड़े मनहूस आप स्वयम ही हैं। उस मामूली नौकर ने तो बस आपकी प्यास बुझाने के लिए आपको पानी दिया, लेकिन आपको लग रहा है, कि उसके कारण आपकी तबीयक खराब हो गई है। उस बेचारे नौकर का तो सोचिए जरा, वो तो आप को पानी पिलाने की वजह से जेल में पहुँच गया। सुबह सुबह आपको देखने की वजह से उसका दिन तो छोड़ी पूरा जीवन बरबाद हो गया। आप कुछ देर में उसे मौत की सजा मिल जाएगी। अब आप ही बताएगी।